अलोग फ्रेंज, अगर आपको अपने वेबसाइट पे सब्डोमेन क्रियेट करना है, तो सबसे पहले आपको अपने C-Panel को लॉग इन कर लेना है और लॉग इन करने के बाद आपको नीचे डोमेन वाले आपशन पे आज आना है यहाँ पर आपको जो है एक option दिखेगा sub domains का आपको इस पर click कर देना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे ना तो कुछ इस तरीके से आपका यह dashboard open होकर आ जाएगा लेकिन मुझे अब sub domain के आगे जैसे यह visalblog.com है तो मुझे इसके आगे जो है ना अगर रखना रहा तो मैं books डाल दिया ठीक है और इसके बाद हमें यहाँ पर create के button पर क्या करना है create कर देना है sub domain तो just मैंने क्या किया create पर click किया अभी हमारे यह sub domain create हो गया है लेकिन जैसे हमारा sub domain create हो जाता है तो इस पर फिर हमें again wordpress को install करना होता है तो wordpress install करने के लिए मैं अभी again आ जाता हूँ कि इस पर c panel पे तो वापस सही मैं c panel पे आ गया हूँ और आपको नीचे की और scroll करना है software का एक option दिखेगा और इसके just नीचे आपको दिखेगा wordpress manage by subta close तो आपको इस पर click कर देना है और click करने के बाद आपको wordpress कुछ इस तरीके से यहाँ पे installation management जो होता है wordpress का यह open हो जाएगा install के button पे आपको click करना है जैसे आप install के button पे click करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपको किस domain पे आपको जो है wordpress install करना है तो आप इस पे click केजे और अपने books.vishalblogging.com के select कर लेना है और इसको WP जैसे आपने पिछले जब अपना ये wordpress को install क्या होगा तो जैसे कि हम लोग WP वहाँ से remove कर दिया थे तो इससे भी remove कर देना है और इसके बाद यहाँ पे username डालना है और इसके बाद यहाँ पे password डालना है administrator का जो email address आपको रखना है वो रख लेज़े and just नीचे scroll down कीज़े install के button पे click कीज़े आपका जो है sub domain पे wordpress जो है install हो जाएगा login किस तरीके से करना है login करने के लिए आपको लिखना है books.vishalblog.com and slash wp-admin और जो password और जो email होगा वो डाल कर उसे login कर लेना तो यह basically आप जो है ना sub domain का separate wordpress होगा ठीक है तो इसमें confused नहीं होना है कि आपको same wordpress से login करना है या फिर अलग यह books.vishalblog.in इसका अलग हो गया और vishalblog.com का यह अलग हो गया so I hope clear हो गया होगे so thank you